नमस्कार, एक बार फिर आपका स्वागत है हमारे चैनल पर। आज है बॉलीवुड के सुप्रसिद्ध निर्माता, निर्देशक व अभिनेता dev आनंद साहब का जन्मदिन। तो आज हम लोग dev आनंद साहब के जन्मदिन स्पेशल में dev आनंद साहब के बायोग्राफी के बारे में बात करने वाले हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। Hindi cinema में तकरीबन छः दशक तक दर्शकों पर अपने हुनर, अदाकारी और रोमानियत का जादू बिखेरने वाले सदाबहार अभिनेता dev आनंद साहब का जन्म 26 सितंबर 1923 को पंजाब के गुरदासपुर में एक मध्यम वर्गीय परिवार में हुआ था। और dev आनंद साहब का असली नाम Dharamdev Pishorimal Anand था। उन्होंने अंग्रेजी साहित्य में अपनी स्नातक की शिक्षा 1942 में लाहौर में पूरी की और उन्नीस में अपने सपनों को साकार करने के लिए जब वह मुंबई पहुँचे तब उनके पास मात्र तीस रुपये थे और रहने के लिए कोई ठिकाना भी नहीं था। dev आनंद साहब ने मुंबई पहुंचकर रेलवे स्टेशन के समीप ही एक सस्ते से होटल में कमरा किराए पर लिया और उस कमरे में उनके साथ तीन अन्य लोग भी रहते थे, जो उनकी तरह ही फिल्म इंडस्ट्री में अपनी पहचान बनाने के लिए संघर्ष कर रहे थे। dev आनंद साहब को पहला ब्रेक 1946 में प्रभात स्टूडियो की फिल्म हम एक है से मिला। हालांकि फिल्म फ्लॉप होने से दर्शकों के बीच वह अपनी पहचान नहीं बना सके। इस फिल्म के निर्माण के दौरान ही प्रभात स्टूडियो में उनकी मुलाकात गुरुदत्त से हुई, जो उस समय फिल्मों में कोरियोग्राफर के रूप में अपनी पहचान बनाना चाह रहे थे। और dev आनंद साहब को पहली नौकरी मिलिट्री कैंसोर ऑफिस में एक लिपिक के तौर पर मिली, जहां उन्हें सैनिकों द्वारा लिखी चिट्ठियों को उनके परिवार के लोगों को पढ़कर सुनाना पड़ता था। लगभग एक वर्ष तक मिलिट्री कैंसोर में नौकरी करने के बाद और परिवार की कमज़ोर आर्थिक स्थिति को देखते हुए वह तीस रुपये जेब में लेकर पिता के मुंबई जाकर काम न करने की सलाह के विपरीत वह अपने भाई चेतन आनंद के साथ उन्नीस सौ तिरालीस में मुंबई पहुंच गए और चेतन आनंद जी के साथ देव भी भारतीय जन नाट्य संघ इप्टा से जुड़ गए। dev आनंद साहब और उनके छोटे भाई विजय को फिल्मों में लाने का श्रेय उनके बड़े भाई चेतन आनंद को जाता है और गायक बनने का सपना लेकर मुंबई पहुंचे dev आनंद अभिनेता बन गए। अभिनेता के रूप में पहला ब्रेक 1946 में फिल्म हम एक है से मिला, जो फ्लॉप रही। फिर वर्ष 1948 में जिद्दी उनकी पहली हिट साबित हुई। सन उन्नीस सौ उनचास में उन्होंने नवकेतन बैनर स्थापित किया और वर्ष 1950 में अफसर का निर्माण किया, जिसका निर्देशन उनके बड़े भाई चेतन आनंद ने किया। सन उन्नीस सौ इक्यावन में उनके बैनर की अगली फिल्म बाजी का निर्देशक उनके दोस्त गुरुदत्त ने किया, जिसने उनकी किस्मत बदल दी। और इन फिल्मों के बाद फिर क्या था, dev आनंद साहब को पीछे मुड़ के देखना नहीं पड़ा। जी हाँ, और इन फिल्मों के बाद जीत निराला, मधुबाला, खेल, बिरह की रात, दिलरुबा, हिंदुस्तान हमारा, अफसर, सजा सनम, आराम, आंधियाँ, हम सफ़र, टैक्सी ड्राइवर, कश्ती मिलाप, इंसानियत, हाउस नंबर चौवालीस, फरार, पॉकेट मार, फंटूस, जब प्यार किसी से होता है और 1961 की फिल्म हम दोनों। जी हाँ, ये फिल्म सुपर डुपर हिट साबित हुई और काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर भी हुआ था। और इस फिल्म के साथ ही असली नकली, तेरे घर के सामने, किनारे किनारे, शराबी, गाइड, तीन देवियाँ, प्यार मोहब्बत, जवेल थीप, दुनिया महल, प्रेम पुजारी, जॉनी मेरा नाम, गैम्बलर, तेरे मेरे सपने, हरे रामा हरे कृष्णा, मनपसंद, स्वामी दादा, आनंद और आनंद, हम नौजवान, सच्चे का बोलबाला, लश्कार, सौ करोड़ और ऐसे बहुत सारे फिल्में हैं जहाँ एक एक करके बताना बहुत ही मुश्किल है। और इन्हें 2011 की फिल्म चार्जशीट में आखिरी बार देखा गया। जी हाँ दोस्तों, बहुत सारे ऐसे फिल्में हैं जिन फिल्मों का निर्माता निर्देशक के रूप में dev anand साहब ने काम किया। अभिनेता में तो काम किया ही, साथ में बहुत सारे ऐसे फिल्में हैं जिन फिल्मों का निर्माता निर्देशक dev anand साहब ही थे। और दोस्तों, अपने चाहने वालों को हमेशा खुश देखने की हसरत ही एक वजह थी जो dev anand साहब को अपने आखिरी समय में देश से दूर ले गई। dev anand साहब नहीं चाहते थे कि भारत में उनके चाहने वाले उनका मरा मुँह देखे, इसलिए उन्होंने ज़िंदगी के आखिरी पल London में बिताने का फैसला किया। और हर दिल अजीज़ इस अजीम अदाकार का London में दिल का दौरा पड़ने से 3 दिसंबर 2011 को 88 वर्ष की उम्र में निधन हो गया। लेकिन उनका नाम बॉलीवुड के इतिहास में स्वर्ण अक्षरों में सदैव लिखा जाएगा। जी हाँ दोस्तों, भले ही आज सुप्रसिद्ध निर्माता निर्देशक व अभिनेता dev anand साहब हमारे बीच नहीं हैं, लेकिन उन्होंने बॉलीवुड को ऐसे ऐसे फिल्में दिए हैं जिन्हें हम चाह कर भी नहीं भूल पाएंगे। और आज है इस सुप्रसिद्ध निर्माता निर्देशक व अभिनेता dev anand साहब का जन्मदिन, तो हम लोगों की तरफ से dev anand साहब को जन्मदिन की बहुत बहुत बधाई। तो आज हम लोगों ने बात की बॉलीवुड के सुप्रसिद्ध निर्माता निर्देशक व अभिनेता dev anand साहब का। तो और इसी तरह के जानकारी के लिए अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ दोस्तों हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। थैंक यू दोस्तों हमारे वीडियो वॉचिंग करने के लिए।